जै जिनेंद्र हम सुभशाम या पक्खी 84 सम्वसरी में प्रतिक्रमन करते हैं प्रतिक्रमन यानि पापों से पीछे हटना ये वह क्रिया है जो हमें लगे दोशों का प्रायश्चित कराती है मगर हमारे भाव प्रतिक्रमन के साथ नहीं जुड़े तो वह केवल तोता रटन क्रिया रह जाती है आओ प्रतिक्रमन के बाद कुछ अंतर भाव से हम मिच्छामी दुकडम देते है इसे भाव से सुनना, अंतकरन से जुड़ना और शमापना का आंतरिक आनन लेना पहला सामाई 24 संतो बे वंदन तरन प्रतिक्रमन चार काउसक पाच छटा करया चोवियार ना पचक खान तेने विशे कोई पाप दोश लागयो होए तो तस मिच्छामी दुकडम मिठ्यात्वनु प्रतिक्रमन कहेता अहो प्रभुजी अहो प्रभुजी मारो आत्मा संपूर्ण पने सम्यक दशानू धारक हुआ छतापन ते भावती भष्ट बनी जाए कुदेव कुगुरु कुधर्ममा ओत प्रोध बनी जाए परपधार्तमा मारा पनानी बुद्धिये करी परमा रंगाई जाए छ द्रव्य नवतत्वनी सद्धह ना परूपना करी होए परंतुस पर्षना करवामा विप्रित वर्तन करेल होए अने पाप दोश लागयो होए तो तस्समिछा आमी दुकडम अ व्रतनु प्रतिक्रमन कहेता अहो प्रभुजी अहो प्रभुजी मारो आत्मा वर्त मानी व्रत प्रत्याकान नो धारक हुआ छतापन ते भावती भष्ट बनी जाए पाँच इंद्रिय अने छट्टा मनने मोकला मुकी छकाय जिवनो आरम समारम करी मारा जिवन मा यथा क्या चारित्रनी उमेद्वारी वधे तेवु वर्तन नहीं करता चारित्रे मोहनिय कर्म बंधे तेवु वर्तन करे होए अने पाप दोश लागयो होए तो तस्समिछा आमी दुकडम प्रमादनु प्रतिक्रमन कहेता अहो प्रभुजी अहो प्रभुजी मारो आत्मा अप्रमत दशानु धारक हुआ चतापन ते भावती भष्ट बनी जाए प्रमादना पांजरा मा पुराई जाए पांच प्रकारना प्रमाद सेवी ने समय मलेत्या सज्जाय स्वाध्याय ध प्रतिक्रमन कहेता अहो प्रभुजी अहो प्रभुजी मारो आत्मा संपूर्ण पने वित्राग दशानू धारक हुआ पने भावती भ्रष्ट बनी जाए, राग मा रंगाई जाए, द्वेश मा दग्द बनी जाए, मान मा मलकाई जाए, लोब मा लुभाई जाए, कशाय मा कुटाई जाए, अध्न्यान मा आवराई जाए, परतंत्रना बंधन मा बंधाई जाए, आजीवे आ आवनी पर आव नव अवनवा संबंदो धारी स्नेहनी साकल गुतेली छे मापने बाप पने पुत्र पने पुत्री पने भाई पने भगिनी पने स्त्री पने पती पने एम अवनवा संबंदो धारीला छे ते तोडीने मारा नीज स्वरूपने निहालवा माटे मने शू करवा जोईये एम नहीं करत इस्ट व्यक्तिमा आनंद अनुभवयो होई अनिष्ट वस्तुनों विरह अनुभवयो होई अने पाप दोश लागयो होई तो तस्समिच्छा आमी दुक्डम। योगनुप्रतिक्रमन कहेता अहो प्रभुजी अहो प्रभुजी मारो आत्मा संपूर्ण पने योगाती तशानुदारक हुआ चतापन ते भावती भष्ट बनी जाए मनती आर्त ध्यान रौद्र ध्यान धर्या होई मनती कोई नी खोटी बुरी जुन्ती चिन्तवना करी संकल्प विकल्प कर्या होई मनती खराब विचारानू सेवन करेलू होई मनती कोई ना उपर प्रसन ताना पुष्पो वेरेला होई मनती कोई ने पंडित पद प्राप्त थैल छे तेने नीचे नमावाने पुर्शार्थ कर्यो होई अने मनना सोडा दंडक मा उत्पन थाय एवु वर्तन करयो होई अने पाप दोश लागयो होई तो तस समिच्छा आमी दुकडम वचनने माठी रिते प्रवर्तावेल होई मारा वचनती एल पेल भाषा बोलानी होई कोई ना मर्म छेदा ना होई कोई ना कालजे कर्वत मेला कोई ने समाधी लुटानी होई कोई ना प्रेम मा भंग पाड़े होई कालजू कमपावी होई दिल दुखावी होई दिल दिल वच्चे दिवाल उभी करी होई प्रेम वच्चे पड़दा पड़ी जाए व्यक्ती व्यक्ती वच्चे ना सम्मंदो वेर विखेर थाई जाए कोई ने आशानी चड़ेली मारत धर्निय धारी होई, मारा तमारा वचन थी, कोई ने जल समाधी ली होई, कोई ने अगनिस्नान करे होई, कोई ने खावा मा, पीवा मा, पहरवा मा, ओडवा मा, अंत्राय पाडी होई, अने वचनना 19 दंडक मा उत्पन थाय एवू वर्तन करे होई अने पाप दोश लागयो होई तो तस्समिच्छा मी दुक्डम काया ने माठी रिते प्रवर्तावेल होई काया थी वीर प्रभुनी आग्या त्याच मारा जीवन नी साधना वीर प्रभुनों कतन त्याच मारा जीवननों सर्वस्व एम महा वीर प्रभुना मुमुक्षु मोती भरेला वचनोने मारा जीवन मा अउधार वाजोईये एम नहीं करता हालता चालता कोई जिवनी आराधना करवाने बदले विराधना करी होए अने कायाना चोविस दंडक मा उत्पन न थाय एवु वर्तन कर्यो होए अने पाप दोश लागयो होए तो तस्समिच्छामी दुकडम मिथ्यात्वनु प्रतिक्रमन अवरतनु प्रतिक्रमन प्रमादनु प्रतिक्रमन कशायनु प्रतिक्रमन अशुबियोगनु प्रतिक्रमन माठा ध्याननु प्रतिक्रमन माठी लेशानु प्रतिक्रमन ये ब्यांसी बोलना प्रतिक्रमन मा काले अकाले उपयोग रहीद भनाव अने पाप दोश लागयों होए तो तस्समिच्छामी दुकडम आठ मद तेविस विशय चार कशाय पांच निद्रा पंद्र अशुब योग अठारा पापस्थान के विशय में जो कोई अतिचार दोश लगा हो तो तस्समिच्छामी दुकडम अठारा लाग चोविस हजार एक सो बीस प्रकारे कोई पाप दोश लागयों होए तो तस्समिच्छामी दुकडम गया कालनु प्रतिक्रमन वर्तमान कालनु संवर आउता कालना कर्या पच्खान तेने विशय मोल रूप शम संवेग निर्वेद अनुकंपा नहीं संखा नहीं ग्रंथ केवलीनू प्ररूपि दया मै धर्म आभव पर्भव भो भो होजो प्रतिक्रमन नी मोटी आस प्रतिक्रमन करसू बारे मास नवकार मंत्रतू मारो भाय मारे तारे घणी सगाय जोजे जानी नव नेते सर्वना दे खाडो मुक्ती ना महेल मनरुपी घोडो कि दा कर खाटे जनम पंडित मरन अंत समय रुडा साधू जीनो शरन सी यल मारे संथारे ज्यान मारे ओसी के समकीत मारा रुदय मा ते माटे मरन आवे तो भो भवना प्राय शित्त जाय मटी केरी तोरडी पर्खी त्रणवार पर्ख्या हीरा मानक मोती पर्ख्या हेम कपूर एक धर्म ना विशे नहीं पर्ख्यू आतमा क्या थयो डगमग साचाने जगडनार जूटाने बारम बार मिच्छामी दुक्डम जाग जे जीवडा जतन करजे ओलक जे आचार दोईली वेडा जान जे धर्म सकायो थाए धर्म धर्म सहु कहे धर्मनु न जाने मर्म धर्म ख ख़ी माते नवेचाय धर्म विवेकी नीप जे जोकरिये तो थाए धोड़ो आहार थोड़ो पाणी थोड़ो राक थोड़ो द्वेश थोड़ी निद्रा थोड़ो ख्लेश तेने रुठ्या अरिहंत देव अरिहंत देव तमे तर्या आमने तारो आभव सागर ना दुख मा पार उतारो धन्य मारा तमारा गुरुजी ने गूर्णी ने जे बुड्ताने तिरावै सिद्धे मार्गे चलावै तेने मारी ने तमारी समय समय निवंदना हो जो नती करता आभवने आर्थे नती करता परभवने आर्थे करिये एकांत निर्जरा मोक्षनी आर्थे जे जिव जैन धर्म धार से पाल से आराच से ते जिव तरिने मुक्तिमा महान सुकमा से करे मी मंगलम महा मंगलम थव थुई मंगलम नमस्कार करे मी नमो जिनानम जीय भयानम नमो जिनानम जीय भयानम नमो जिनानम जीय भयानम नमो जिनानम जीय भयानम नमस्कार करे मी